तो डियर स्टूडेंट, आज हम आप सभी को बताएंगे कि जो आप सभी की एजुकेशन यानी कि शिक्षा शास्त्र की परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में लगी है और आप बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं और आपका सब्जेक्ट एजुकेशन है, तो सिर्फ और सिर्फ ये आप सभी के लिए वीडियो है। इस वीडियो में हम आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे। उसके बाद जितने भी मैं आप, आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा और उसका उत्तर भी मैं आप लोगों के लिए तैयार कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे कि कौन-कौन से आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, ठीक है, और उन्हीं क्वेश्चनों का उत्तर आपको तैयार करना है, बाकी और कुछ का नहीं तैयार करना है, ठीक है, जो जो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये प्रश्न पिछले सालों में कई बार आ चुके हैं और आपकी भी परीक्षा में कल परसों आने वाले हैं। तो ध्यान से वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा ताकि आपको पता चल सके कि आपकी परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो आप चाहें तो वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, अगर नहीं लगेगी तो आप लोग अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं, आप लोगों के ऊपर डिपेंड है। हम आपको बता दूं ना कि वीडियो बनाने के चक्कर में हम अपना इंट्रोडक्शन भी, मतलब कि अपने चैनल का इंट्रोडक्शन, अपना इंट्रोडक्शन बताना भूल जाता हूं, ठीक है। कोई ऐसा होगा नहीं होगा ना, हम वीडियो मेन बताते हैं, उसके बाद इंट्रोडक्शन तो बात की बात है, वो होता रहेगा, कोई बात नहीं। आप सभी की परीक्षा लगी पहले उसको हम देखें या फिर इंट्रोडक्शन दें। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। हालांकि ये इसी वर्ष 2024 का मॉडल पेपर, अभी ये जो पेपर है परसों हुआ है, दो दिन तीन दिन पहले हुआ है, ठीक है, ये उसी का मॉडल पेपर है। और ये पेपर जो है सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है जिनकी परीक्षा कल परसों भी है, ठीक है। और ये सब्जेक्ट है एजुकेशन, सेमेस्टर आपका फर्स्ट है और प्रश्न पत्र यानी कि पेपर का नाम है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन। तो जहाँ जहाँ पर जिन भी जिन यूनिवर्सिटियों में कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन की परीक्षा होने वाली, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। खास करके जितने भी उत्तर प्रदेश के यूनिवर्सिटी, उसमें सभी के लिए ये पीडीएफ महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे, और पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर दी जाती है, आप पढ़ लीजिएगा। पहला प्रश्न है कि भैया अनुशासन की क्या आवश्यकता होती है। अनुशासन का मतलब आप लोग समझते हैं अच्छे, जिसका इंग्लिश में बोलते हैं डिसिप्लिन, ठीक है। तो अगर आप डिसिप्लिन से या फिर कोई चीज़ अनुशासन में रहकर कार्य करेंगे, ठीक है, तो आपका वो कार्य बहुत ही आगे तक प्रगति करेगा। तो ये आपके जानकारी के लिए बताइए, प्रश्न आए या ना आए इस इसकी गारंटी नहीं, इस वाले क्वेश्चन की तो गारंटी नहीं आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन इस बात की ज़रूर हम गारंटी लेंगे ये आपकी इन फ्यूचर काम आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। ओके ओके, अगला प्रश्न है कि दो नंबर क्वेश्चन है। देखिए तीन प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय। तो सबसे पहले हम आपको कौन से क्वेश्चन बता रहे हैं, अति लघुत्तरीय, ठीक है, देख लीजिए अति लघुत्तरीय बता रहे हैं, उसके बाद हम आपको लघु उत्तरीय बताएंगे, फिर दीर्घ उत्तरीय बताएंगे कि कौन कौन से प्रश्न आ सकते हैं। दूसरा प्रश्न है कि भैया अवकाश के सदुपयोग हेतु शिक्षा की आवश्यकता बताइए, ठीक है। तो शिक्षा से जुड़ा अन्य क्वेश्चन आ सकता है, इस क्वेश्चन के आने की कोई भी संभावना नहीं है, ठीक है, तो इसलिए इग्नोर कर दीजिएगा। ओके, अब अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि अपने प्रदेश के एक राज्य बोर्ड के बारे में बताइए। जैसे कि उत्तर प्रदेश में कौन सा बोर्ड है, ठीक है, कौन सा बोर्ड है आप कमेंट सेक्शन में बताइए।
उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद, ठीक है। ये आपके मतलब कि उत्तर प्रदेश जो बोर्ड है उसके बारे में आपको बताना है। अगर आप अन्य प्रदेश के हैं तो आप अपने बोर्ड का नाम मतलब कि बोर्ड के बारे में बताएंगे, लेकिन ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कदार फंस गया तो फंस गया, मेरे अकॉर्डिंग इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। लेकिन जो अगला प्रश्न देखने को आपको मिलने जा रहा है ये बहुत ही पॉपुलर है, ये हमेशा प्रश्न फंसता ही फंसता है परीक्षा में, इसको ज़रूर आपको ध्यान देना। शिक्षण किसे कहते हैं, यानी कि जिसको आप लोग बोलते हैं इंग्लिश में टीचिंग, ठीक है, प्लस प्रशिक्षण। प्रशिक्षण का मतलब आप लोग को लिखा नहीं रहता कहीं बड़ी बड़ी हेडिंग पे, कहीं कहीं पर जहाँ पर कोचिंग सेंटर होते हैं वहाँ पर लिखा नहीं रहता कि प्रशिक्षण केंद्र, वहाँ पर क्या दी जाती है, कंप्यूटर की ट्रेनिंग ट्रेनिंग दी जाती है, या फिर आप सिलाई करने जा रहे हैं तो सिलाई की ट्रेनिंग दी जाती है, ब्यूटी पार्लर जा रहा है तो ब्यूटी पार्लर की वहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है। इसी तरह विभिन्न प्रकार की जो भी चीज़ें वहाँ पर सिखाई जाती है, बताई जाती है, उनकी ट्रेनिंग होती है। तो वही से वही से संबंधित क्वेश्चन है। शिक्षा से जुड़ा क्वेश्चन भैया कि आप टीचिंग कर रहे हैं तो पढ़ाई मतलब किसी को पढ़ा रहे हैं तो उसके बारे में लिखना है, प्लस अगर आप कहीं ट्रेनिंग कर रहे हैं तो उसके बारे में लिखना है। तो दोनों में डिफरेंस लिखना है और दोनों की परिभाषा भी आपको तैयार कर लेना, काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम के लिए, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भैया किंडर, ठीक है, गॉर्टन पद्धति में खेल का महत्व बताइए। मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, बाकी आपकी इच्छा तो पढ़ सकते हैं, बाकी और आप इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन जो अगला प्रश्न देखने को आपको देखने को मिल रहा है ये बहुत ही पॉपुलर है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ, श्योर है, क्योंकि ये परीक्षा में कई बार आ चुका है। ये प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा क्या है, यानी कि प्राचीन का मतलब आपसे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार साल पहले का जो भारतीय ज्ञान था, नॉलेज था, उस जो सिस्टम था, परंपरा थी, रीति रिवाज था, के बारे में लिखना है। कुल मिला के भारतीय प्राचीन, ठीक है, प्राचीन भारतीय या फिर भारतीय प्राचीन ज्ञान परंपरा, फिर शिक्षा परंपरा, फिर शिक्षा, ठीक है, प्राचीन भारतीय शिक्षा कैसी थी, ठीक है, प्राचीन भारतीय शिक्षा के उद्देश्य, ऐसे आपको तमाम प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे जिनको आपको तैयार कर लेना है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो है वो हम आप लोगों के लिए तैयार किए हैं, वो भी आपको बता रहे हैं। पहले जान तो लीजिए कौन कौन से प्रश्न का उत्तर तैयार करना है, वरना आप तो हज़ारों क्वेश्चन है, आप क्या हज़ारों क्वेश्चन को तैयार करेंगे? नहीं, लेकिन कौन कौन से तैयार करेंगे जो आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण हो। ओके, अगला प्रश्न है भैया कि शिक्षा के अभिकरणों से क्या अभिप्राय है। मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो मतलब कि एजुकेशन की जो एजेंसियाँ होती हैं, ठीक है, उनके बारे में लिखना है, ठीक है, जहाँ पर मतलब कि एजुकेशन के बारे में बताया जाता है अभिकरण, ठीक है, एजेंसी कौन कौन सी है, ठीक है, एजेंसियों के बारे में बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी कई बार आ चुका है, तो ध्यान देंगे इस पर भी। ओके, और मैं आपको बता दूं ये मॉडल पेपर है जो कि आप लोगों के समक्ष मैं प्रस्तुत किया हूं, जो कि इसी वर्ष 2024 का है, ताकि आपको पता चल सके कि भैया एजुकेशन का पेपर कैसा आ रहा है, मॉडल पेपर किस प्रकार, मतलब क्वेश्चन पेपर जो आपकी परीक्षा में होगा वो किस प्रकार का आ रहा है और उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं, कैसे होता है। तो ये इस बेस पे मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट है वही हम आपको सिलेक्ट कराएंगे। हमारा उद्देश्य यही है कि आप सभी को वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करूं जो आपके एग्जाम में आने की संभावना है, ठीक है, और उसके उत्तर भी। तो ये प्रश्न है प्राथमिक शिक्षा का महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। प्राइमरी एजुकेशन यानी कि जो आपको विद्यालय में दी जाती जब बच्चा जब बच्चा चौथी या पाँचवीं क्लास में, सॉरी चौथी पहुँची पाँचवीं क्लास की बात करें, जब वो उसका एडमिशन पहली दूसरी क्लास में किया जाता है तो उसको प्राइमरी शिक्षा दी जाती है। प्राइमरी शिक्षा पे बहुत सारे महत्व होते हैं और बहुत ज़रूरी भी होती है। बच्चा कैसे उठेगा, कैसे बैठेगा, कैसे बोलेगा, ठीक है, और कैसे किसी से बात करेगा, ठीक है, माता पिता का नाम कैसे पढ़ेगा लिखेगा, ये सब बेसिक चीज़ें आपको प्राइमरी एजुकेशन में दी जाती है। इसीलिए गवर्नमेंट की ओर से प्राइमरी स्कूल जो है वो उनका निर्माण किया गया है ताकि उसमें फ्री और आ, सभी के लिए शिक्षा अनिवार्य की गई है, इसीलिए, ठीक है। तो इसके बारे में इस प्रकार लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया डॉल्टन प्लान की अवधारणा समझाइए। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया राष्ट्र संक्षेप में राष्ट्रीय एकीकरण की आवश्यकता लिखिए। ये भी हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके ओके, इस तरह आपको अति लघु उत्तर में करीब करीब दस क्वेश्चन दिए जाएंगे आपकी भी परीक्षा में, ठीक है, उसको आपको ध्यान देना है। उसके बाद आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरे। अब लघु उत्तरे में देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, आपकी परीक्षा लगी है तो। पहला प्रश्न है भैया लघु उत्तरे का कि हमारे देश में प्राथमिक शिक्षा को सार्वभौमिक बनाने के लिए किए जा रहे प्रयासों का विस्तार से वर्णन कीजिए। मतलब कि प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन के लिए हमारे देश में जो प्रयास किए जा रहे हैं, ठीक है, उसके बारे में आपको लिखना है ताकि ए, उन सभी के बा उन सभी बच्चों को जो एकदम गरीबी रेखा के हैं या फिर कमज़ोर हैं, ठीक है, और उनके पास व्यवस्था नहीं है बच्चों को पढ़ाने की, ठीक है, उनके लिए ये अनिवार्य शिक्षा की गई है प्राइमरी एजुकेशन। और हमारे देश में जो प्राइमरी यानी कि प्राथमिक शिक्षा है ये सार्वभौमिक बनाने, मतलब कि सार्वभौमिक का मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि सभी तक पहुँचे और फ्री में पहुँचे और सभी लोग इससे परिचित हों, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा प्रयास किया जा रहा है। अब आप देखते होंगे कि हर ग्राम सभा में एक ना एक या फिर शहर में आस-पास ज़रूर प्राइमरी स्कूल आपको देखने को मिलेंगे। वो साथ-साथ में प्राइमरी स्कूल आपको जहाँ पर एक से लेकर पाँचवीं तक और जहाँ मिडिल जो आपका पाँचवीं से लेकर आठवीं तक होता है, ठीक है, मिडिल। तो प्राइमरी में बहुत सारे भाई बच्चों, जहाँ पर मान लीजिए कि ए, बच्चे ज़्यादा होते हैं, बच्चे ज़्यादा का मतलब ये हुआ कि ये गांव एरिया में ज़्यादा चलता है, ठीक है, प्राइमरी स्कूल, ठीक है, प्राइमरी एजुकेशन। हालांकि शहरों में भी चलता है, वहाँ पर अलग स्कूल होते हैं, लेकिन जो प्राइमरी एजुकेशन है इसके लिए बहुत सरकार प्रयास कर रही है और बहुत ही ज़्यादा इस पर अपना प्रयास, सतत प्रयास कर रही है ताकि कोई बच्चा छूटे ना जो शिक्षा से वंचित रह जाए। इसीलिए गवर्नमेंट ने कहा कि भैया हम फ्री भी देंगे और सभी के लिए अनिवार्य भी करेंगे, ठीक है, कोई चार्ज नहीं है। तो बच्चों को ज़रूर पढ़ाना चाहिए। हालांकि ये प्रयास अभी पूरी तरह कायम नहीं हो पाया, अभी भी ऐसी बहुत सारी पिछड़ी एरिया हैं, ऐसी जगहें हैं जहाँ पर स्कूल नहीं है, जहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो हैं वो शिक्षा से वंचित हैं, उनको प्राइमरी भी शिक्षा नहीं मिल रही कि वो जाके वहाँ one two three A B C D भी पढ़ सके। तो वहाँ पर लगातार लेकिन प्रयास किया जा रहा है और बहुत ही जल्दी वो प्रयास सौ परसेंट में नब्बे प्रतिशत पहुँच जाएगा, ठीक है। लेकिन सौ परसेंट पहुँच पाना मुश्किल है, लेकिन नब्बे प्रतिशत तक पहुँचने की उम्मीद है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भैया गुरु शिष्य संबंध पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मैं आपको बता दूं, आज तक जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, पाँच छः साल से ज़्यादा भी हो गए, ठीक है, और उससे पहले जब मैंने बी ए भी, बी ए, मैंने भी बी ए किया है, तो तब से लेकर एक भी ऐसा मतलब साल नहीं गया जब ये प्रश्न ना आया हो। मतलब कि छः सात सालों से मैं लगातार देख ही रहा हूँ, ये प्रश्न हमेशा आता है, ठीक है। गुरु शिष्य यानी कि जो टीचर होते हैं और जो स्टूडेंट होते हैं उनके बीच संबंध, उनके बीच क्या, ठीक है, एक दूसरे के बीच संबंध है और दोनों के बीच क्या अपनापन है, ये सब आपको लिखना है। गुरु शिष्य के बीच संबंध लिखना है और प्लस में आपको ये तैयार कर लेना, साथ साथ में आपको ये भी तैयार कर लेना है कि प्राचीन काल में, ठीक है, गुरु और शिष्य में क्या संबंध थे, ये भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, दोनों प्रश्नों को, ठीक है, गुरु शिष्य में संबंध और प्लस प्राचीन काल में जो गुरु थे, जो शिष्य थे, उनके बीच संबंध, जो कि वहाँ पर आप सभी को मालूम कि गुरुकुल में बच्चों को पढ़ाया जाता था, ठीक है, उस बारे में आपको जरूर तैयार कर लेना, कई बार आ चुका है प्रश्न, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधानों का वर्णन, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन प्रस्तुत है जो कि हमेशा आता है, इस बार भी आएगा, श्योर है भैया। शिक्षा प्राप्त पढ़ने जा रहे हैं तो शिक्षा की परिभाषा तो आएगा ही आएगा भैया, ये तो आपके प्रश्न पत्र से संबंधित क्वेश्चन है तो ये तो आएगा। शिक्षा का अर्थ, शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा के जो उद्देश्य है, शिक्षा लोगों को क्यों ग्रहण कराई जाती है, जैसे कि आप बीए कर रहे हैं तो आप क्यों कर रहे हैं भैया बीए, आपका कोई उद्देश्य तो होगा ना, ठीक है, तो वही मतलब आप लोग लिखेंगे शिक्षा के उद्देश्य में, सिंपल सा, ओके। चलिए अब आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दीर्घ उत्तरीय में देख लेते हैं कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। ये क्वेश्चन तो ऊपर ही वाला उठा के यहाँ पर दे दिया गया कि शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य बताइए, शिक्षा लोग क्यों मतलब कि पढ़ाई क्यों करते हैं, शिक्षा क्यों ग्रहण करते हैं, इस लोग इस ठीक है, स्कूल क्यों लोग जाते हैं, विद्यालय या फिर कॉलेज क्यों जाते हैं लोग, और साथ साथ में कहीं पर ट्रेनिंग लेने या फिर कहीं पर मतलब कि टीचिंग करने लोग क्यों जाते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन तो आप लोग लिखेंगे भैया उद्देश्य क्या है। आधुनिक समाज में इनमें से आप आधुनिक समाज में उनमें से आप किसको सबसे अधिक महत्वपूर्ण समझते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य ये तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। शिक्षा के अभिकरणों से आप क्या समझते हैं, शिक्षा के अभिकरणों का वर्णन कीजिए, यानी कि जो शिक्षा की एजेंसियाँ होती हैं। और ये क्वेश्चन आपके अति लघु उत्तर में पूछा गया था और दीर्घ उत्तर में पूछा गया, तो देख लीजिए कितना महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन प्राइम माध्यमिक शिक्षा हमारी शिक्षा व्यवस्था की सबसे निर्बल कड़ी है, इसके बारे में लिखना है, यानी कि आपको प्राइमरी स्कूल, प्राइमरी शिक्षा और मिडिल, ठीक है, शिक्षा के बारे में, यानी कि मिडिल एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है, ये आपको जरूर तैयार कर लेना। साथ साथ में क्वेश्चन और आता है मोंटेसोरी से जुड़ा क्वेश्चन आता है, जहाँ पर एकदम छोटे बच्चे पढ़ाए जाते हैं, दो से शायद पाँच से छः तक ऐसे ही होता है, ठीक है, दो वर्ष से लेकर, ठीक है।
दो तीन वर्ष से लेकर पाँच से छः वर्ष तक ही पढ़ाया जाता है। तो ये बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है जो कि आपकी परीक्षा में आएंगे। जो जो मैंने बताया उन प्रश्नों को आपको जो तैयार करके जाना है और इन सभी का उत्तर आपको हम एक महासंग्राम पीडीएफ देंगे, उसी में मिल जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा इन प्रश्नों के उत्तर के अलावा अन्य भी बहुत सारे प्रश्न उसमें इंक्लूडेड है जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण है। सारे के सारे क्वेश्चन तो इसी पीडीएफ से आएंगे नहीं, ना इस मॉडल पेपर से आएंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन आएंगे जो जो मैंने बताया उनमें से कुछ क्वेश्चन आपको जोड़ देखने को मिलेंगे। बाकी आप हमारी महासंग्राम पीडीएफ से क्वेश्चन आंसर तैयार कर लीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। ये मुझे भरोसा कि आप पचहत्तर में से चालीस पचास नंबर पक्का ले आएंगे अगर आप थोड़ी भी बहुत मेहनत करेंगे तो, ठीक है। बाकी ये पीडीएफ और प्लस हमारी महासंग्राम जो पीडीएफ है वो उन्हीं छात्रों को मिलेगी जो हमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो Telegram व्हाट्सअप का लिंक दिया गया उससे ज्वाइन होकर आप हमें मैसेज करेंगे, हम उनको तत्काल प्रोवाइड करा देंगे पीडीएफ। जय हिंद।